हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक रेक्टेंगुलर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग और एनालिटिक टाइप की पर्सनालिटी को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, बहुत अच्छी लेंथ में नज़र आ रही हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर कुछ आड़ी रेखाएं आपको नज़र आएंगी, कुछ इस तरह की रेखाएं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपको यहाँ पर नज़र आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को थोड़ी एग्रेसिव नेचर का बनाता है। अगर हम फिंगर्स की थिकनेस की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, जिस वजह से एनर्जी का लेवल काफ़ी अच्छा रहता है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी एनर्जेटिक होते हैं, एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी बेहतर ऐसे व्यक्ति के भीतर देखा जा सकता है। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली बहुत अच्छी लंबाई में है। ऐसे व्यक्ति बहुत नॉलेजेबल होते हैं जिनकी यह फिंगर अच्छी लेंथ में हो, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली, गाइड करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। साथ ही साथ काफ़ी स्पिरिचुअल माइंडेड टाइप की नेचर भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल स्ट्रेट और काफ़ी अच्छी लेंथ में इनकी शनि फिंगर नज़र आ रही है। इस तरह की शनि फिंगर का होना नेटिव को मेहनती नेचर का बनाता है, एक डिसिप्लिन पर्सनैलिटी, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे लंबाई में यह फिंगर आपको इनकी तर्जनी के इक्वल नजर आएगी। एक अच्छी लंबाई में सूर्य फिंगर का होना दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का रहेगा, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं, लेकिन साथ ही साथ ऐसे नेटिव थोड़े रिस्क टेकर टाइप के होते हैं। जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन से जुड़ी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेते हुए ऐसे व्यक्ति को देखा जा सकता है जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में हो। अदरवाइज काफ़ी अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में यह फिंगर एक लंबी सूर्य फिंगर नेटिव की हेल्प करती है और काफ़ी क्रिएटिव नेचर का नेटिव को बनाती है। अगर हम इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर को देखें, आप यहाँ पर देखेंगे बहुत ही अच्छी लेंथ में यह फिंगर नजर आ रही है, जिस वजह से काफ़ी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे नेटिव के रहते हैं। लेकिन साथ ही साथ यह फिंगर आपको लो सेट भी नजर आएगी। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा यहाँ पर। अगर हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई जिसमें आप देख पाएंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई बाकी की फिंगर्स के मुकाबले, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे यह इनकी गुरु फिंगर है, यह शनि और यह सूर्य, तीनों की तीनों काफ़ी हाई सेट हैं, जबकि मरकरी फिंगर आपको यहाँ से लो सेट होती नजर आएगी, जिस वजह से थोड़ी हेजिटेशन वाली और शाई टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रह सकती है। बात करते हैं इनके माउंट्स की। अब यहाँ पर देखेंगे गुरु का एरिया काफ़ी उभरा हुआ है। बृहस्पति माउंट जिन लोगों का इस तरह से उभरा हुआ रहता है, उठा हुआ रहता है, ऐसे व्यक्ति बहुत ज्ञानवान होते हैं। एजुकेशन के क्षेत्र में या अध्यात्म के क्षेत्र में बहुत अच्छी अचीवमेंट्स पा सकते हैं। आपको इनके हाथ में एक वलय नजर आएगा जिसको हम रिंग ऑफ़ सोलोमन कहते हैं, कुछ इस तरह का एक चिन्ह। यह जो गुरु वलय है यह नेटिव को बहुत ही नॉलेजेबल बनाता है। ऐसे व्यक्ति लगभग 40 वर्ष के आसपास की एज में पहुंचकर काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल हो जाते हैं। आध्यात्मिक कामों में रुचि लेने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है और साथ ही साथ गुरु वलय होने से समाज में काफ़ी अच्छा मान सम्मान ऐसे व्यक्ति को ज़रूर मिलता है। बृहस्पति माउंट का उभरा हुआ होना और कुछ इस तरह की रेखाओं का यहाँ पर मौजूद होना जो इनकी जीवन रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं, ऐसी रेखाएं अगर जीवन रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई आपको नजर आए तो यह प्रोग्रेस लाइंस कहलाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब ज़रूर होते हैं। बात करते हैं इनके हाथ में बनने वाले मिस्टिक क्रॉस की। आपको यहाँ पर एक बहुत ही हल्की रेखाओं से क्रॉस जैसा चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह के क्रॉस को रहस्य क्रॉस या मिस्टिक क्रॉस कहा जाता है। जिनके हाथ में यह क्रॉस बन रहा हो, जितना स्पष्ट यह क्रॉस होगा उतने ज़्यादा इंटेंस प्रभाव ऐसे क्रॉस के देखने को मिलेंगे। ऐसा क्रॉस होने से नेटिव की छठी इंद्रिय सक्रिय रहती है, आने वाली घटनाओं का पूर्वानुमान लगाने की क्षमता ऐसे व्यक्ति की काफ़ी अच्छी रहती है और ऐसी ऐसा क्रॉस होने से नेटिव की रुचि अध्यात्म में, स्पिरिचुअलिटी के साथ साथ जो हमारी गुप्त विद्याएं हैं उनमें भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती हैं।
ओकल्ट साइंसेस जैसे astrology, palmistry, tarot cards, vastu, reiki जैसी जो विद्याएं हैं, इनमें नेटिव की काफ़ी अच्छी रुचि रह सकती है इस तरह के मिस्टिक क्रॉस की वजह से। बात करते हैं इनके शनि पर्वत की। आप देखेंगे यहाँ पर शनि का जो एरिया है दबता हुआ नजर आ रहा है और शनि माउंट का इस तरह से दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में इनिशियल दौर पर काफ़ी संघर्ष करना पड़ेगा, काफ़ी मेहनत ऐसे व्यक्ति के जीवन में रहती है। अगर हम देखें इनकी शनि रेखा यानी भाग्य रेखा को, तो भाग्य रेखा में भी हमें कुछ ब्रेक्स नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की फेट लाइन आपको इनके हाथ में नजर आएगी जो कुछ ओवरलैपिंग्स के साथ लेडर टाइप की फॉर्मेशन बनाती हुई आगे बढ़ रही है। और यहाँ पर आप देखेंगे यह जो बीच में ब्रेक्स आ रही हैं यह जीवन में आने वाले अप्स एंड डाउन्स को दर्शाती हैं। इस तरह की ओवरलैपिंग्स और ब्रेक्स का होना नेटिव को जीवन में काफ़ी सारे उतार चढ़ाव देता है। और यहाँ पर खास तौर पर इस एरिया के बाद अगर अच्छी भाग्य रेखा नजर आए तो ऐसे नेटिव लगभग 36 की एज के बाद बहुत अच्छी तरक्की अपने जीवन में पाने में कामयाब हो जाते हैं। बात करते हैं इनके हाथ में बनने वाले शुक्र वलय की। आपको यहाँ पर एक वलय नजर आएगा जो पूरी तरह से नहीं बन रहा, कुछ अधूरी रेखाओं से इस तरह का अर्धचंद्रमा बनता हुआ, जिसे गर्डल ऑफ वीनस कहा जाता है, शुक्र वलय कहा जाता है। अगर यह रेखाएं आपस में कनेक्ट हो जाएं, यानी कुछ इस तरह से आपस में जुड़ रही हों और ऐसा अर्धचंद्रमा बना दें, तो इससे कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस कहेंगे। जिन लोगों के हाथ में ऐसा कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस बनता है, ऐसे व्यक्ति काफी अच्छे आर्टिस्ट हो सकते हैं, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़े हुए जो एक्टर होते हैं, राइटर होते हैं, ऐसी पर्सनैलिटीज हो सकती हैं। लेकिन अगर यह ब्रोकन हो जैसे यहाँ पर नजर आ रहा है, तो इसके प्रभाव थोड़े ऑपोजिट मिलते हैं। इस तरह का ब्रोकन गर्डल ऑफ वीनस हाथ में होना नेटिव को मूडी नेचर का बनाता है। भले ही रुचि ऐसे व्यक्ति की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की तरफ रह सकती है, लेकिन यह जो टूटा हुआ गर्डल ऑफ वीनस होता है नेटिव को कुछ नेगेटिव प्रभाव देता है और ऐसे व्यक्ति को मूड स्विंग्स की दिक्कत का सामना भी जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो यह जो एरिया है सूर्य का दबता हुआ, लंबी सूर्य रेखा का अभाव है। यहाँ पर छोटी छोटी सूर्य रेखाएं आपको इस तरह से नजर आएंगी, जिस वजह से फोकस में कमी रह सकती है। ऐसे व्यक्ति जिनके सूर्य पर्वत पर ऐसी छोटी छोटी रेखाएं हों, एक ही समय पर कई काम करने की क्षमता रखते हैं या किसी भी एक काम पर पूरा फोकस नहीं करते, एक ही समय पर कई काम करने की रुचि इनके भीतर देखी जा सकती है। और इस तरह से दबा हुआ सूर्य पर्वत होने से जीवन में यश की भी कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड प्रॉपरली नहीं मिल पाता। अगर हम इनके मरकरी की बात करें तो लो सेट होता हुआ मरकरी माउंट थोड़ी शाई नेचर तो देगा, लेकिन ओवरऑल यह एरिया आपको उठा हुआ भी नजर आएगा। इस तरह का मरकरी माउंट होने से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर देखे जा सकते हैं। बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की। आप यहाँ पर देखेंगे हार्ट लाइन कुछ इस तरह से कर्व्ड शेप में आपको नजर आएगी। इस तरह की हार्ट लाइन होना और उसके ऊपर यह गर्डल ऑफ वीनस की फॉर्मेशन होना नेटिव को इमोशनल नेचर का बनाती है। साथ ही साथ आपको हार्ट लाइन के अंत में यानी गुरु पर्वत पर पहुंचकर इस तरह का एक वी सिंबल बनता हुआ नजर आएगा, जिसको विष्णु चिन्ह कहा जाता है। जिन लोगों के हाथ में इस तरह का विष्णु चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति अगर जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलकर काम करते रहें तो जीवन में काफ़ी अच्छी ऊंचाई तक पहुंचते हैं, काफ़ी अच्छी लाइफ ऐसे व्यक्ति की रहती है। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। आप यहाँ पर देखेंगे कुछ इस तरह की डाउनवर्ड ब्रांचेस इनकी हार्ट लाइन के जरिए और यहाँ पर एक हल्का आइलैंड बनता हुआ भी आपको नजर आएगा। इस तरह की फॉर्मेशन हार्ट लाइन के ऊपर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लेटर एज में चलकर हार्ट से संबंधित कुछ दिक्कतें, ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम या कोलेस्ट्रॉल जैसी समस्याएं हो सकती हैं और लेटर एज में चलकर इन्हें अपनी हार्ट की हेल्थ का अधिक ध्यान रखने की जरूरत पड़ सकती है। बात करते हैं इनकी माइंड लाइन की। आप यहाँ पर देखेंगे माइंड लाइन कुछ इस तरह से हल्का सा झुकती हुई, साथ में एक रेखा और सपोर्टिव चलती हुई। ऐसी माइंड लाइन काफ़ी अच्छी मेमोरी तो देती है, लेकिन थोड़ी ओवर थिंकिंग की समस्या नेटिव को रह सकती है। ऐसी माइंड लाइन होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को ओवर इमेजिनेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा कल्पनाशील होते हैं। अगर ऐसा नेटिव अपनी कल्पनाशीलता को, अपनी ओवर थिंकिंग को चैनलाइज कर लेता है, तब यही रेखा नेटिव को अच्छे लाभ देती है। अदरवाइज थोड़ा तनाव या स्ट्रेस होने की संभावनाएं इस तरह की मस्तिष्क रेखा की वजह से देखी जा सकती हैं। बात करते हैं इनकी जीवन रेखा की। आप यहाँ पर देखेंगे जीवन रेखा अच्छी लेंथ में नजर आ रही है और जीवन रेखा के अंत में मछली नुमा चिन्ह बनता हुआ यह जो रेखा है लगभग आपको यहाँ तक पहुँचता हुआ नजर आएगा। इस तरह की रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है लंबी रहेगी, लगभग 75 से लेकर 80 के बीच की एज रहने की संभावनाएं इस तरह की लाइफलाइन दर्शाती है। यहाँ पर आकर आपको केतु माउंट के ऊपर इस तरह का एक चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। इस तरह के चिन्ह को केतु पर्वत के ऊपर बनने वाला फिश का चिन्ह कहा जाता है और जिन लोगों की हथेली पर ऐसा फिश का सिंबल बनता है, ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं। इनहेरिटेंस के जरिए, इंश्योरेंस के जरिए या फिर शेयर मार्केट या लॉटरी जैसी चीजों से भी नेटिव को धन की प्राप्ति हो सकती है। जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं भी इस तरह के फिश के सिंबल की वजह से पॉसिबल रहती हैं। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे यह जो माउंट है शुक्र का माउंट काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है, उभरा हुआ वीनस माउंट, जिसकी वजह से जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं रहेंगी। लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको काफ़ी सारी आड़ी रेखाएं, इस तरह की बारीक रेखाएं दिखाई देंगी, जिनको हम वरी लाइंस के नाम से जानते हैं। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को कुछ ना कुछ चिंताएं अपने परिवार को लेकर, अपनी मैरिड लाइफ को लेकर परेशानी दे सकती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे चंद्र पर्वत का जो एरिया इस पर काफ़ी सारी रेखाएं हैं। कुछ इस तरह की आड़ी रेखाओं का यहाँ पर काफ़ी मात्रा में होना अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता। जितनी अधिक रेखाएं चंद्र पर्वत पर होती हैं उतनी ज़्यादा बेचैनी और एंग्जाइटी की समस्या का सामना भी नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थी इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।